Hello friends, welcome back to my channel. तो अभी तक आप सबको बिग बॉस की न्यू अपडेट की खबर मिल गई होगी, जिनको नहीं मिली है मैं क्विकली आप सबको बता दूं कि इस बार इविक्ट कौन हुआ है। वेल it was expected और जाना बनता भी था क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम बिता लिया। मुझे ऐसा लगता है कि इन्हें पहले ही चले जाना चाहिए था क्योंकि इनसे डिजर्विंग कंटेस्टेंट जो हैं वो पहले ही चले गए हैं। तो जी हाँ, आपकी नॉलेज के लिए, आपकी अपडेशन के लिए बता दूं कि घर से बेघर हो चुके हैं Vicky jain. मिडनाइट eviction उनका हुआ है। फिनाले अब चार पाँच दिन ही दूर है और उस बीच में Vicky jain का हो चुका है इविक्शन। Don't worry, ये इविक्शन किसी भी बायसनेस के ज़रिए नहीं हुआ है। हालांकि बिग बॉस ने इस बात का अनाउंसमेंट तो कर ही दिया था कि इस बार का सीज़न बायस था, वो अपने शो में सिर्फ उन्हीं को रखेंगे जो इस शो के लिए अच्छे हों, ये बोलते हुए भी नज़र आए हैं बिग बॉस। तो उन्हें लगा कि फिनाले तक की रेस में Vicky jain का जाना अच्छा नहीं है, तो Vicky jain को भी बाहर का रास्ता दिखा दिया। बट ये वोटिंग के आधार पर ही हुआ है। Vicky jain को सबसे ज़्यादा लो वोट मिले थे। वैसे कुछ लोग ये भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि हो सकता है कि अरुण घर से बाहर जाए, बट अरुण को हैदराबाद का अच्छा खासा सपोर्ट है, प्लस अरुण जो है वो जाने माने यूट्यूबर भी हैं, इन्फ्लुएंसर भी हैं, तो काफ़ी लोग उन्हें पसंद भी करते हैं। लेकिन Vicky jain इतनी लंबी जर्नी तक टिक कैसे गए, क्वेश्चन ये खड़ा होता है। तो बोलने में ये भी आ रहा है, काफ़ी लोग ये भी बोल रहे हैं कि Ankita Lokhande को इससे पहले भी कई बार बिग बॉस के लिए अप्रोच किया गया, बट Ankita Lokhande की हमेशा से यही कंडीशन थी कि मैं जब भी घर के अंदर जाऊंगी अपने हस्बैंड के साथ ही जाऊंगी। तो इस बार बिग बॉस ने उनके साथ उनके हस्बैंड को भी बुला लिया और साथ ही साथ उन्होंने ये भी बोला था कि मैं एंड तक अपने हस्बैंड के साथ ही रहना चाहती हूँ। और यही रीज़न है कि बिग बॉस के अब तक की सीज़न में बहुत पहले ही कपल्स एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, बट ये एक ऐसे कपल थे जो फिनाले के एंड एंड तक भी साथ हैं। क्योंकि अगर देखा जाए तो बस अब के बाद तो जर्नी वीडियो आएगी, जर्नी वीडियो के बाद जो है वो फाइन फिनाले की प्रिपरेशन, डांसिंग परफॉर्मेंस की प्रिपरेशन दो चार दिन उसमें जाएंगे। तो एक तरीके से देखा जाए तो तीन चार दिन का इंतज़ार है, उसके बाद ये घर ही चले जाएंगी। तो वाकई में इनकी इस कंडीशन को बिग बॉस ने माना ज़रूर है कि एंड तक इनके हस्बैंड को इनके साथ रखा है। लेकिन वहाँ से फ़ायदा Ankita Lokhande का भी यही होगा कि वोट जो हैं वो डिवाइड नहीं होंगे। अगर दोनों ही फिनाले में पहुंच जाते तो दोनों के वोट जो हैं वो डिवाइड हो जाते। अब Ankita Lokhande के चांसेस बढ़ जाते हैं जीतने के, क्योंकि Vicky jain के वोट भी अंकिता को मिलेंगे और अंकिता के वोट भी अंकिता को मिलेंगे। वैसे मीडिया राउंड के बाद ये भी लोगों का बोलना है कि बहुत अच्छा वाइट वॉश किया है बिग बॉस ने, बहुत ही अच्छा वाइट वॉश, मतलब जो चीज़ हाईलाइट करनी चाहिए थी पूरी मीडिया राउंड में वो चीज़ हाईलाइट नहीं हुई, और जो चीज़ नहीं करनी चाहिए थी उस चीज़ को बार बार टारगेट किया गया। क्योंकि मनारा इसमें बहुत रोती हुई नज़र आई। मनारा का एक क्लिप भी प्रोमो में देखने को मिल रहा है जिसमें वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होती हुई नज़र आई है। उसका बोलने का मतलब यही है कि यार अगर मैं बात करूँ तो भी प्रॉब्लम है, अगर मैं बात ना करूं तो भी प्रॉब्लम है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं, मुझे पता ही नहीं कि ऐसा क्यों कर दिया। वैसे वाकई में इतनी इनसिक्योरिटी किस बात की थी कि वो जब विकी के आगे भैया लगाती तो भैया शब्द तो अपने आप में एक सबसे सिक्योर वर्ड है, और अगर आप उस सिक्योर वर्ड को भी इनसिक्योरिटी से देख रहे हो तो फिर तो आपके लिए क्या ही बोलें। वेल, आपकी इनसिक्योरिटी तो घर से बाहर चली गई, अब घर के अंदर आपके सिक्योर लोग बचे हैं, तो आपको एक तरीके की टेंशन ख़त्म हो गई कि आपके पति को कोई भी बात करेगा आपके पति से, आपके पति का टाइम स्पेंड करेगा या विकी भैया विकी भैया करेगा, क्योंकि विकी भैया अब हो चुके हैं घर से बेघर। तो अब देखने में बहुत ही मज़ा आने वाला है कि इस बिग बॉस की जर्नी में कौन विनर होने वाला है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चांसेस अभिषेक के भी बताए जा रहे हैं कि हो सकता है कि अभिषेक भी हम सबको विनर के रूप में देखने को मिले। लेकिन अगर वहीं पे मीडिया राउंड की बात करें तो मीडिया राउंड में धज्जियाँ उड़ाई गई अभिषेक की भी, धज्जियाँ उड़ाई गई मनारा की भी, धज्जियाँ उड़ाई गई मुनव्वर की भी। बट मुनव्वर बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन दे देते हैं, बहुत अच्छा जस्टिफिकेशन दे देते हैं, जिसके बारे में मीडिया वाले भी बोलते हुए नजर आए। और वहीं पे अंकिता के फ्रेंड का भी वीडियो जो है वो सामने आ गया है कि अंकिता के फ्रेंड ने किस तरीके के क्वेश्चन करे थे मनारा के साथ, अंकिता को डिफेंड करते हुए, मतलब फुल ऑन वाइट वॉश वाला मीडिया राउंड हुआ है। खैर उसका कोई भी नतीजा नहीं निकला क्योंकि Vicky jain बाहर तो चले ही गए हैं। अब देखने में मज़ा आएगा कि आखिर बिग बॉस किसके लिए बायस्ड है, बिकॉज बिग बॉस इस शो में आगे भी उसे लेके जाएंगे, तो शो के लिए अच्छा होगा and I think Bigg Boss जिताएंगे भी उसी को जो इस शो के लिए अच्छा होगा, जो इस शो में बार बार प्रमोशन के लिए आएगा, बार बार अपनी प्रेजेंस देगा। तो इस बार का टोटली सीजन बायस था। देखते हैं कि अब इस बिग बॉस जर्नी का विनर कौन होता है। बस तीन चार दिन है जिसमें से कि आपको आई थिंक आज या कल में जर्नी वीडियो देखने को मिल जाएगी सबकी, जिसमें सबके फैंस को बुलाया जाएगा और उनकी एक जर्नी वीडियो जो होती है वो दिखाई जाएगी। उसके बाद डांसिंग परफॉर्मेंस होगी, फिनाले की तैयारियां होगी। तो आप लोग भी कमेंट सेक्शन में फटाफट बताइए कि आपका फेवरेट कंटेस्टेंट बिग बॉस का कौन है और किसे आप बिग बॉस की ट्रॉफी लेते हुए देखना चाहते हैं। अगर मैं अपने फेवरेट की बात करूं तो गाइज मुझे इस सीज़न में ना टू बी वेरी फ्रैंक कोई भी पसंद नहीं आया। तो मेरे हिसाब से कोई भी जीत जाए आई हार्डली बॉदर, बिकॉज अच्छे कंटेस्टेंट तो पहले ही आउट हो गए। और इस बार मैं बताऊं टू बी वेरी फ्रैंक अच्छा कोई था ही नहीं कि जिसको हम दिलो जान से बोले। मतलब हमने इससे इतने बढ़िया बढ़िया सीज़न देखे हैं जिसमें हम स्क्रीन के आगे बैठे रहते थे कि नहीं हम चाहते हैं ये विनर हो, हम चाहते हैं ये विनर हो। अब तो वो वाला हिसाब किताब है कि यार कोई भी विनर बन जाए, हार्डली बॉदर, कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि सबके सब एक जैसे ही हैं। तो ये थी मेरी अभी तक की अपडेट आप सबके लिए। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी। जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक भी कर देना। Thanks for watching EarthMom dehradun.